नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से malva ki kheti यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि किसान साथियों, पिछले वीडियो में हमने आपको बताया है कि Soyabean की फसल जब 20 से 25 दिन की हो जाती है तो इस समय आपकी फसल में कौन-कौन से कीटों का अटैक होता है। हर कीट के लिए हम आपको अलग से वीडियो प्रोवाइड कर रहे हैं ताकि जिस कीट को आप नियंत्रित करने जा रहे हैं उस कीट के बारे में आपसे को पूरी जानकारी हो। Soyabean कीट श्रृंखला की कड़ियों में किसान साथियों, हमने आपको तना मक्खी और गर्डल बीटल से संबंधित वीडियो प्रोवाइड किए हैं। यदि आपने वो नहीं देखे हैं तो आप वो वीडियो देखकर उन कीटों के बारे में डिटेल से जान सकते हैं, साथ ही जान सकते हैं कि कैसे आप उनको नियंत्रित कर सकते हैं। किसान साथियों, आज इस कड़ी में हम बात करने वाले हैं शुरुआती अवस्था में Soyabean की फसल में लगने वाले ऐसे ही कीट के बारे में जिसके बारे में बहुत सारे किसान भाई बहुत ही कम जानते हैं या कहीं कहीं पर उनको कन्फ्यूज़न होता है कि ये वही कीट हैं। किसान साथियों, जिस कीट की हम बात कर रहे हैं उसे हिंदी में कहें तो तना छेदक कहते हैं और यदि इसका वैज्ञानिक नाम लें तो डेक्टिस टेक्सास के नाम से इसे जाना जाता है या इंग्लिश में इसको Decets stem borer के नाम से जाना जाता है। किसान साथियों, इसका जो वयस्क होता है यह आपको गर्डल बीटल के ही जैसा दिखता है, लेकिन ये बिल्कुल भी अलग प्रकार का होता है। आप अपनी स्क्रीन पर इसको देख पा रहे होंगे। किसान साथियों, गर्डल बीटल की तरह यह कोई चक्र नहीं बनाता है, लेकिन हाँ, यह तना मक्खी की तरह आपकी फसल में अंडे देता है। जहाँ पर जो मुख्य पत्तियाँ होती हैं, वह जहाँ पर मुलायम भाग होता है आपके तने का, वहाँ पर यह कीट उसमें एक अंडा रख देता है। कीट फिर लार्वा यानी कीड़ा बन जाता है। लेकिन किसान साथियों, आप यह देखेंगे कि जो गर्डल बीटल का जो कीड़ा होता है वो आपको येलो यानी पीले कलर का दिखेगा। वहीं यदि आप Stem borer के कीड़े को देखेंगे तो ये आपको क्रीम कलर का दिखाई देगा, जहाँ पर आप कीड़ों से भी अंतर देख पाएंगे। स्क्रीन पे आपको ये दिखाई दे रहा होगा किसान साथियों। अब बात करते हैं इसके नुकसान की। तो जिस प्रकार से तना मक्खी और गर्डल बीटल आपकी फसल के तने को नुकसान पहुंचाते हैं, ठीक इसी प्रकार से यह कीड़ा भी आपकी फसल को नुकसान तने को ही पहुंचाता है। इससे भी इतना ही नुकसान हो सकता है जितना कि स्टेम फ्लाई और गर्डल बीटल के कीड़ों द्वारा होता है। तो किसान साथियों, इसका नियंत्रण करना भी बहुत ज़रूरी है। इसके नियंत्रण के लिए भी किसान साथियों आपको अलग से कोई दवाई नहीं लेनी है। जो दवाइयाँ आप तना मक्खी या गर्डल बीटल के लिए लेते हैं उन्हीं दवाइयों से इसका भी कंट्रोल आसानी से हो जाता है। तो जिन किसान भाइयों ने पिछला वीडियो देखा होगा तो उन्हें अच्छी तरह से पता होगा इन कीटों को नियंत्रण करने के लिए कौन-कौन से दवाइयाँ बाज़ार में उपलब्ध हैं और कितनी मात्रा उनकी चाहिए होती हैं इनको कंट्रोल करने के लिए और कब हमें इसका स्प्रे करना है। जिन किसान भाइयों ने वो वीडियो नहीं देखा उनको मैं शॉर्ट कट करके रूप में यदि बता दूं तो किसान साथियों, शुरुआती अवस्था में जब आपकी फसल 20 से 25 दिन की हो तब आपको इन कीटों को नियंत्रित करने के लिए या तो आप अलीका, जिसमें लेमड़ा साइहेलोथ्रिन और थायोमेक्साम की जो दवाएं आती है, कॉम्बिनेशन आता है, वो चाहे आप अलीका लें या किसी अन्य कंपनी का भी ले सकते हैं, या आप एम्प्लीगो जिसमें क्लोर एंट्रानिप्रोल और लेमड़ा साइहेलोथ्रिन आता है वो ले सकते हैं, या आप जो बायर का सोलोमन आता है वो ले सकते हैं, या वही टेक्निकल किसी आप अन्य कंपनी का ले सकते हैं। लेकिन किसान साथियों, थोड़े से पैसे खर्च करके आप किसी अच्छी कंपनी की अच्छी ब्रांड की दवाई लें और उस दवाई का रिजल्ट आपको सही मिलेगा। दवाई सही मात्रा में सही समय पर यदि आप उचित पानी के साथ छिड़काव करेंगे तो आपको इन दवाइयों के द्वारा किसान साथियों बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे और आप शुरुआती अवस्था से ही अपनी फसल को इन कीटों से बचा सकते हैं। जो किसान साथियों फसल काफ़ी छोटी होती है और किसान भाई खेत में जाकर देखता है तो उसे इन कीटों का नुकसान शुरुआती अवस्था में नहीं दिखता है, लेकिन जब तक इनका नुकसान दिखता है तब तक काफ़ी देर हो चुकी होती है और फिर किसी भी प्रकार की दवाई से ये कंट्रोल नहीं होते हैं। तो किसान साथियों, इन कीटों के नियंत्रण के लिए आप इन दवाइयों का शुरुआती जब आपकी फसल 20 से 25 दिन की हो तभी स्प्रे कर दीजिए। निश्चित रूप से आपको परिणाम है वो सटीक मिलेंगे और आपकी फसल के लिए ये लाभदायक रहेगा, आपके लिए लाभदायक रहेगा। शुरुआती अवस्था में आप अपनी फसल को बचा लेंगे तो निश्चित रूप से आगे चलकर भी आपको नुकसान नहीं होगा। तो किसान साथियों, इसी प्रकार से जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल पे हैं वो आ सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप शेयर कर सकते हैं और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप इसे लाइक भी कर दीजिए किसान साथियों, ताकि हमारा मनोबल बना रहे और आपका प्यार इसी तरह बना रहेगा। तो हम आने वाले वीडियो में Soyabean की फसल में लगने वाले अन्य कीट और रोग के बारे में भी विस्तार से जानकारी दे पाएंगे। कैसे आप उसकी पहचान कर सकते हैं, कैसे आप कम बजट में उनको कंट्रोल कर सकते हैं और कितने नुकसान से आप अपनी फसल को बचा सकते हैं। तो आने वाले वीडियो देखने के लिए किसान साथियों आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे कि आने वाला वीडियो आपको सबसे पहले मिले और आप सही समय पर रोगों और कीटों से अपनी फसल को बचा सके। तो आज के वीडियो में किसान साथियों इतनी ही जानकारी, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक किसान साथियों ख्याल रखिएगा आप अपना, अपने परिवार का, अपनी फसल का, अपने पशुधन का। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।